कश्मीर के एक टिप्पर ड्राइवर को पाँच साल की जेल की सजा और 20 लाख रुपया कंपनसेशन देना होगा। 20 लाख रुपया कंपनसेशन उस परिवार को मिलेगा। इस टिप्पर ड्राइवर की वजह से दो लोगों की जान चली गई और एक गंभीर रूप से जख्मी हो गया। आपको बता दें कि ये टिप्पर ड्राइवर जो है बहुत तेज रफ्तार से जो है वो चलता हुआ आ रहा था, जिसने एक बाइक को हिट कर दिया और एक बाइक को हिट करने के साथ ही उस पर तीन लोग सवार थे, दो की मौत हो गई और एक जो है गंभीर रूप से जख्मी हो गया। लेकिन जब ये मामला कोर्ट पहुंचा, आपको बता दें जैसे ही ये मामला कोर्ट पहुंचा तब तब इस पर जो है कार्रवाई हुई और कार्रवाई इतनी इंपॉर्टेंट है कि हर किसी को इसके बारे में जानना चाहिए कि आफ्टर ऑल क्या जजमेंट आई है इस एक्सीडेंटल केस में। आप भी जानते हैं कि एक्सीडेंट जो है वो होते रहते हैं, लेकिन इस जजमेंट को इंपॉर्टेंट इसीलिए माना जा रहा है और इसीलिए कहा जा रहा है कि ये जजमेंट इंपॉर्टेंट है। आपको बता दें क्योंकि इसमें मोटरसाइकिल पर तीन लोग जो है वो सफर कर रहे थे और अचानक से एक टिप्पर ड्राइवर बहुत तेज रफ्तार से अपनी ही लापरवाही से चलता हुआ आ रहा था, जिसने एक मोटरसाइकिल को हिट किया। जिस मोटरसाइकिल को हिट किया उस पर तीन लोग सवार थे। उन तीनों में से दो की जान चली गई और एक गंभीर रूप से जख्मी हो गया। लेकिन आपको बता दें कि ये टिप्पर ड्राइवर जो है मौके से अपना टिप्पर लेकर भाग गया और इसने किसी को भी सूचना नहीं दी, यानी किसी को भी इन्फॉर्म नहीं किया कि इससे एक्सीडेंट हो चुका है। शायद वो दो लोग आज जिंदा होते जो इसके वहां से छोड़ जाने से आज मौत के मुंह में है और वो कभी वापस नहीं आ सकते। आप भी जानते हैं कि जब भी हम कभी ना कभी सड़क पर एक्सीडेंट देखते हैं, जिनका एक्सीडेंट होता है उनका परिवार उनके घर पर जो है उनका इंतजार कर रहा होता है, लेकिन वो घर नहीं पहुंचते। कोर्ट ने ये जजमेंट तो सुनाई, हालांकि इस शख्स को पांच साल की जेल की सजा तो है, लेकिन 20 लाख रुपया इनके परिवारों को है। आपको बता दें कि 10 लाख रुपया एक लड़के के परिवार को, 10 लाख रुपया दूसरे लड़के के परिवार, क्योंकि उनके जख्मों पे ये पैसा जो है वो मरहम लगा सकता है। अब आगे की आपको जानकारी दे दूं, इस टिप्पर ड्राइवर के खिलाफ जो है वो गांदरबल पुलिस स्टेशन में जो है मुकदमा दर्ज किया गया था, लेकिन फयाज अहमद कुरैशी जो है चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट है, इनकी जो जजमेंट है इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि सबसे पहले 304 आरपीसी का मुकदमा जो है वो लगाया गया था ट्रक ड्राइवर पर, लेकिन ट्रक ड्राइवर जो है वो मौके से फरार हो गया था। और ट्रक ड्राइवर की अगर इस मामले की हम बात करें, ये मामला जो है वो दिसंबर 11 2023 का है, जिसमें टिप्पर का रजिस्ट्रेशन नंबर है J K sixteen slash four zero nine eight. और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये वहां से भाग गया जो गांदरबल का ही रहने वाला था, और ये भागा ही नहीं, इसके पास लाइसेंस भी नहीं था और लाइसेंस के साथ साथ इसके टिप्पर का परमिट भी जो है वो कैंसिल हो गया था। ये भागने के काफ़ी देर बाद जो है वो पकड़ा गया। और आपको ये भी बता दें कि ये काफ़ी देर से बेल पर बाहर चल रहा था, ये अपना लाइसेंस भी प्रोड्यूस नहीं कर पाया, अपना परमिट भी जो है प्रोड्यूस नहीं कर पाया। और साथ ही साथ सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर कभी किसी का एक्सीडेंट हो जाता है, उसमें ये जजमेंट जो है उनके बहुत काम आ सकती है, क्योंकि कोर्ट ने कहा है कि जख्मों पे मरहम जो है पैसा लगा सकता है कुछ हद तक, सब हदें पार नहीं कर सकता, कुछ हद तक लग सकता है। अब आप कहेंगे जो तीसरा व्यक्ति इंजर्ड हुआ था उसे भी कोर्ट ने कहा है कि आपको 20 हजार रुपया उसे भी कंपनसेट करना है क्योंकि उसे छोटी मोटी चोटें आई थी और कंपनसेशन उसे भी होगा जिसकी ये बाइक थी। लेकिन अब बता दें कि परिवार खुश नहीं, जख्मों पे कुछ हद तक मरहम लग गया है। लेकिन ये जजमेंट आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित होने वाली है क्योंकि इसमें टिप्पर ड्राइवर के पास ना तो लाइसेंस था, ना डॉक्यूमेंट पूरे थे, ऊपर से परमिट जो है उसके पास नहीं था। तो ऐसे में ये जजमेंट आई है, आप इसके बारे में अपनी राय रख सकते हैं और साथ ही साथ जो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट भी कर सकते हैं।